हेलो बच्चों, कैसे हो? फर्स्ट क्लास। तो चलिए स्टार्ट किया जाए magnetic effect of current part 11। तो पार्ट 10 में आप देखे होंगे कि लास्ट में आप हाँ, खूब ज़बरदस्त पढ़ाई किए होंगे और देखे होंगे कि वहाँ पर गैल्वेनोमीटर, उसकी थ्योरी और गैल्वेनोमीटर का मीटर में कन्वर्जन, वोल्टमीटर में कन्वर्जन ऑलरेडी सब कुछ दिया हुआ है। तो जम को वहाँ पढ़ाई हो चुकी हुई, पक्का यकीन है? <laughs> ओके, पढ़े हो ना? चलो आ जाओ। तो आज के टॉपिक में हम लोग जा रहे हैं इसका most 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 important numericals solve करने। क्लियर? तो चलिए ओके आइए। तो अभी पार्ट नंबर, पार्ट नंबर 10 में ना, पार्ट नंबर 10 या नहीं पार्ट नंबर 9 में एक लास्ट में हम लोग न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे थे और वहाँ पर न्यूमेरिकल था। तो आइए थोड़ा सा उसको दो तरह से करते हैं उस न्यूमेरिकल को। आइए फिर से ले लेते हैं। लिखिए कि what is force between, between two charges. ये था न्यूमेरिकल हम लोगों का, बिटवीन टू चार्जेस। सपोज करिए कि यह एक प्लस क्यू चार्ज है क्यू वन और ये जा रहा है वेलोसिटी वी वन से, इससे आर डिस्टेंस पर ये दूसरा चार्ज है क्यू टू, ये जा रहा है वेलोसिटी वी टू से, दोनों के बीच की डिस्टेंस आर है। ओके, ये दो चार्ज पार्टिकल है। तो हम लोग जो वहाँ पे जो पिछला क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, इसको पिछले एपिसोड में पार्ट में जो किया गया है, तो वहाँ पर हम लोगों ने इसको इनफाइनाइट वायर माना हुआ था। क्लियर? लेकिन यदि ऐसा न माने तो आंसर क्या आएगा? ऐसा न माना जाए तभी आंसर क्या होगा? तो आइए देखते हैं क्या होगा। देखिए करने का प्रोसेस बिल्कुल वही, डेल्टा टी आप 1 सेकेंड ले लीजिए पर सेकेंड। यहाँ से यदि डेल्टा टी का मान 1 सेकेंड हो तो यह जितनी डिस्टेंस कवर करेगा 1 सेकेंड में, वो आप उसको क्या कहेंगे? आप उसको डी एल मान लीजिए। क्लियर? और चार्ज प्लस चार्ज है, प्लस चार्ज है, चार्ज का फ्लो हो रहा है, चार्ज के फ्लो को करंट कहते हो। प्लस चार्ज जिस डायरेक्शन में फ्लो करता है वही करंट की डायरेक्शन होता है। तो आप यहाँ क्या कह दिए, यानी कि अब आप देखें कि आप यहाँ पे आपको करंट भी मिला और डीएल भी है, मीन्स क्या मिला? मीन्स मिला आपको आई भी है और एक सेकंड में चली गई डिस्टेंस मान लीजिए ये है एक सेकंड में, और वह डिस्टेंस कितनी है डीएल, डीएल डिस्टेंस है, तो आई भी मिला और डीएल भी मिला। लेकिन जानते हैं कि वेलोसिटी we बराबर क्या होता है? वेलोसिटी बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम।
डेल्टा टी मीन्स कि वी वन बराबर ये जो वेलोसिटी वी वन लिखे हुए हैं ये किसके बराबर आया, तो वी वन बराबर क्या लिख सकते हैं, डिस्टेंस। डिस्टेंस क्या है, डी एल, टाइम क्या है, वन, तो वी वन बराबर कितना हुआ, वी वन के स्थान पे क्या लिख सकते हो, डी एल लिख सकते हो, लिख सकते हो। चलिए अब ये चूंकि हमारा करंट एलिमेंट है ना, देखिए अब इसमें करंट भी है और लेंथ भी है, तो इसी को आप क्या बोलते थे, बायोट सावर्ट लॉ में आप इसको करंट एलिमेंट बोलते हैं। तो ना ये क्या है, करंट एलिमेंट। क्लियर हो गया, ये बायो सावर्ट्स लॉ में करंट एलिमेंट था। क्लियर। और कुछ भी यहाँ इनफाइनाइट वगैरह कुछ मानना नहीं है, सीधे सिंपल शब्दों में यदि केवल ये बताना हो कि इन दोनों के बीच कितना फोर्स लगा, यहाँ तो मान लिया आपने, क्लियर हो गए। आ जाओ अब जा देखो भाई, हाँ बायो सावर्ट्स लॉ से जब ये करंट एलिमेंट है और यह राइट एंगल पर 90 डिग्री पर है, यह मिलाने वाली लाइन, इसको इसके क्लियर, ये भी 90 डिग्री हुआ। बायो सावर्ट्स लॉ से क्या हुआ, बी बराबर कितना हुआ, mu naught by four pi I D L sine 90 upon R square. ये तो बी की वैल्यू आई, तो बी बराबर mu naught by four pi. Okay, इस करंट का नाम, इस चार्ज का नाम क्यू वन, चार्ज का नाम क्यू वन। और चलिए आप पहले I D L का मान लिख दीजिए, I D L ले लिया। अब आ जाइए, आई आपका कितना है इसमें, आई, आई को मान लेता हूँ I one, ठीक। तो अब यहाँ पे I one के स्थान पे क्या ले सकते हैं हम लोग, आई बराबर जानते हो होता है क्यू बाई टी, आई बराबर क्यू बाई टी, क्लियर, आई बराबर क्यू बाई टी। यहाँ क्यू क्या है हमारा, Q one, time one, one second, means कि I one के स्थान पे क्या आया, क्यू वन। यहाँ I one के स्थान पर पुट करिए क्यू वन, डी एल किसके बराबर है, देखिए डी एल बराबर वी वन, तो क्या मिला Q one we one upon कितना आर स्क्वायर। तो this is the B, this is the B, clear हो गए, this is the B, okay fantastic. चलिए अब जरा ध्यान दीजिएगा, हाँ पहले तो इससे फाइनल आंसर निकाल दिया जाए। अब इन दोनों charge particles के बीच कितना फोर्स लगा, दोनों के बीच कितना फोर्स लगा, ओके अब जानते हैं कि जो फोर्स होता है वह एफ बराबर क्या होता है, वह होता है Q V B sine theta. तो एफ बराबर चलिए कितना फोर्स लग रहा है, Q V B sine theta, ये फोर्स है जहां पर वी और बी के बीच का एंगल है थीटा। आइए वैल्यू पुट करिए तो एफ बराबर, ये बराबर वैल्यू पुट करिए क्यू, किस चार्ज के ऊपर फोर्स देखने जा रहे थे, क्यू टू के ऊपर, तो यहाँ पर रखिए क्यू टू, इसकी वेलोसिटी कितनी थी, वी टू, तो यहाँ रखिए वी टू, बी की वैल्यू अभी अभी निकाले हैं यहाँ पे, तो यहाँ पर रख दीजिए अभी बी लीजिए और अभी साइन थीटा लिया जाए, ठीक है ना, ऊपर लिखते हैं, आ भैया। हाँ, अब यहाँ देखिए कि क्या ये यहाँ तक पहुँच गए एफ, बी की वैल्यू आपने निकाल लिया बाय शॉर्ट्स लॉ से, एफ की वैल्यू आपने लिख दिया, बी का मान पुट करना है, थीटा की वैल्यू पुट करनी है और तुरंत इसका आंसर आ जाएगा। क्लियर? तो क्या पढ़ रहा है, physics. Okay, P hundred physics, मैं आपका S D P sir. Okay, first class. आइए कमन, चलो बेटा ये हो गया। चलिए अब आगे वैल्यू पुट किया जाए, ऊपर नोट कर लिए होंगे, देखिए जल्दी से नोट हो गया कि नहीं हो गया। चलिए आगे आइए। हाँ, अगला पॉइंट अब इसका, चलिए अब यहाँ से देखिए ये वैल्यू है बराबर, हमको एफ की वैल्यू निकालनी थी, एफ बराबर कितना आया, क्यू टू और क्या है वी टू, और बी की वैल्यू हमको पुट करनी थी। बी की वैल्यू हम लोग की यहाँ पे आई हुई है mu naught upon four pi Q one V one upon R square. Okay, तो एफ बराबर कितना होगा, आइए ले लीजिए इसको, mu naught by four pi Q one V one, Q one V one, Q two V two upon R square. Okay, this is the force between, between charges, this is the force between the charges. सवाल यह है कि क्यू वन वाले ने क्यू टू पे लगाया कि क्यू टू वाले ने क्यू वन पे लगाया, तो आंसर है कि दोनों ने एक दूसरे के ऊपर लगाया। यदि हम बी इसका निकालते तो फोर्स इस पर लगता, तब कहते कि इस पर लग रहा है। हमने बी का मान इसका निकाला है, यानी कि यह जस्ट लाइक एक म्यूचुअल फोर्स है, मीन्स कि दोनों एक दूसरे पर बराबर फोर्स लगा रहे हैं। क्यों? यहाँ पर भी वैल्यू देखिए दोनों की है, Q one V one, Q two V two, R square तो कॉमन डिस्टेंस उनके बीच का, और mu naught by four pi that is the constant. पक्का क्लियर, फर्स्ट क्लास? ओके, आ जाओ अब जा देखिएगा, तो दिस इज द फोर्स। अब सवाल यह कि ये अट्रैक्टिव होगा कि रिपल्सिव होगा? तो मैं इसको बता चुका था आपको, अच्छी तरह से पीछे हम लोग सॉल्व किए हुए हैं यह, लेकिन चलिए एक बार फिर देखते हैं। हम्म, अट्रैक्टिव कि रिपल्सिव। आइए अब देखते हैं क्या होगा। ये करंट इधर फील्ड इसकी इनसाइड, फील्ड इनकी इनसाइड होगी। अब आप इस चार्ज के ऊपर देखिए, प्लस चार्ज है ये, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल लगा दीजिए, बी इनसाइड है ना, वेलोसिटी ऊपर है ना, तो पहले इंडेक्स फिंगर याद आ रहा है ना, सब कुछ पीछे सब कुछ पढ़ा चुका हूँ बेटा, जम करके पीछे के सारे वीडियो नंबर 1 से लेकर के 10 नंबर तक अच्छी तरह से तैयार होना चाहिए। ये वीडियो नंबर 11 है मैग्नेटिक इफेक्ट का। ओके, अब जो भी आएगा सब न्यूमेरिकल सब most important important important. Okay, तो पहले थ्योरी वेल फिनिश होनी चाहिए। This is the B always, तीनों फिंगर, थंब, अंगूठा, इंडेक्स और मिडल फिंगर, तीनों 90 पे करिए, 90 पे कर दिया। ये हमेशा बी बताएगा, ये हमेशा वेलोसिटी और करंट की दिशा बताएगी, और अंगूठा हमेशा फोर्स की दिशा बताएगा। ठीक, अब करिए यहाँ पर फील्ड ब्लैक बोर्ड के अंदर है, अंदर करिए, वेलोसिटी ऊपर है, ऊपर करिए, अंगूठा किधर गया, क्यू वन के तरफ, यानी कि फोर्स किधर लग रहा है, क्यू वन के तरफ। तो यह क्या, ये वाला चार्ज इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है। यदि ऐसे ही मैं इसकी फील्ड निकाल करके उसके ऊपर देखूं तो ये वाला इसको अट्रैक्ट करेगा, मीन्स कि दोनों के बीच फोर्स इक्वल होगा और कैसा होगा, हमेशा ही अट्रैक्टिव होगा, अट्रैक्टिव। देखिए सवाल यह है, तो एक चीज़ अलग से डायग्राम बना दें कि यदि दोनों, दो करंट एक दिशा में बह रही हो आई वन आई टू, या दो चार्ज क्यू वन और क्यू टू एक ही दिशा में जा रहे हो, है ना, किसी वेलोसिटी से जा रहे हो, इनके बीच हमेशा ही अट्रैक्शन होगा। ये दोनों हमेशा एक दूसरे को आकर्षित करेंगे, हमेशा। क्लियर हो गए? हाँ, ये डायग्राम बना दे वहां पर, हमेशा याद रहे कि सेम डायरेक्शन होगा तो अट्रैक्शन होगा। अब किसी एक की दिशा यदि हम बदल दें, मान लीजिए कि यह I one है और ये आई टू है, या यहाँ पर ये क्यू वन है और ये, आ, उल्टे दिशा में ये क्यू टू है, मीन्स डायरेक्शन यदि हम चेंज कर दें, अब क्या हो गया, अब क्या हो गया, रिपल्सन। मीन्स कि दिशा जब असमान होगी तो रिपल्सन, दिशा समान होगी तो अट्रैक्शन। क्लियर हो गया?
क्लियर? कहीं कोई प्रॉब्लम? नो? क्लियर कर लीजिए अपना कंसेप्ट बिल्कुल ही। चलिए, तो जब केवल फोर्स पूछे कोई कंडीशन वगैरह ना बोला जाए तो this will be the answer. लेकिन अब यदि मैं कहूँ कि जो चार्ज वन है, क्यू वन और वी वन वेलोसिटी जा रहा है, उस चार्ज को इनफाइनाइट वायर मान लीजिए, आंसर क्लियर है ना? यदि मैं कह दूं कि उसको एज ए इनफाइनाइट वायर मानिए, ठीक, तो पिछला जो क्वेश्चन है वीडियो में वहाँ पर कहा गया है कि वह इनफाइनाइट वायर है, बात समझा? तो जब अब हम कहेंगे कि वह इनफाइनाइट वायर है तब क्या होगा? तब होगा यह, जब यह हम एक को देखिए, ये क्यू वन है बेटा और ये वी वन से जा रहा है, यदि क्वेश्चन में ये कह दे कि यह इनफाइनाइट वायर, इसको ले लीजिए इनफाइनाइट वायर, और यदि यह एक चार्ज प्लस क्यू टू है कोई वी टू वेलोसिटी से जा रहा है, Q two charge R distance पर, आर डिस्टेंस पर, तब इसके ऊपर फोर्स कितना लगेगा इस पर? तो बहुत ही सिंपल सी बात है ना, क्या कर दे, इनफाइनाइट वायर कह रहा है इसको, क्या लूँ इसको, इनफाइनाइट वायर यदि कहा गया है तो अदरवाइज नहीं करेंगे कभी भी, ध्यान रहे। इनफाइनाइट वायर यदि मानूं इसको तो इसकी मैं करंट निकालूं, इसका बी निकालूं पहले, तो बी बराबर जानते ही हैं कितना आता है, mu naught by two pi I by R, infinite wire के लिए। और आई बराबर कितना है, आई बराबर, तो आई बराबर क्यू बाई टी, एक सेकंड के लिए आएगा ना यह, तो बी बराबर mu naught by two pi Q one, I कितना होता है क्यू बाई टी एक सेकंड के लिए, क्यू बाई टी, ओके, तो क्यू बाई टी कर सकते हैं हम लोग, क्यू वन बाई टी कर सकते हैं आई, आई के लिए Q by T, T one second है तो क्यू वन हो गया, क्लियर हो गया, क्यू वन हो गया। और अब क्या आया, ये एक सेकेंड है बाई आर, बाई आर ले सकते, ले सकते इस तरह से हम लोग। चलिए अब एक सेकेंड में, हाँ चलिए एक सेकेंड के लिए हम लोग निकाल रहे हैं इनफाइनाइट वायर माने, और इनफाइनाइट यदि मान लो तो बी बराबर mu naught by two pi I by R, I बराबर कितना हुआ, आई बराबर करंट है, करंट इक्वल टू वहाँ वन सेकेंड के लिए, वन सेकेंड के लिए या जो भी टाइम दिया रहे तो उतने टाइम के लिए हमारा यहाँ पर क्यू की हम वैल्यू आई की जगह पर हम क्या ले सकते हैं, क्यू बाई टी ले सकते हैं, ले सकते हैं ना। और टी को क्या माने हैं, वन सेकेंड, या टी भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, टी भी रख दीजिए, टी की कोई भी वैल्यू दिया जाए तो क्यू वन बाई टी कर सकते हैं। बी की वैल्यू हो गई। अच्छा, और अब यहाँ पे क्या हुआ, अब, अब यहाँ पे कह सकते हैं आप कि एफ बराबर या तो आप फार्मूला लगा दीजिए बराबर क्यू वी बी लगा दें, या नहीं तो F equal to I L B लगा दें ना। तो जिस यदि ये वाला ऑप्शन है तो ये वाला लगा दें, यदि ये वाला ऑप्शन है तो ये वाला लगा दें। क्लियर? तो ये पीछे हम ये इसको सॉल्व किए हुए हैं वहाँ पर इनफाइनाइट मान करके। लेकिन जब आपसे पूछेगा तो इनफाइनाइट नहीं, मेन वही सिंपल क्वेश्चन आता है, इनफाइनाइट मानने को नहीं बोलेगा। जब भी आपसे पूछेगा तो मात्र सिंपल शब्दों में क्या कहेगा कि दो चार्ज हैं उनके बीच का फोर्स बताओ। तो जब दो चार्ज उनके बीच का, केवल ये कहता है कि दो चार्ज उनके बीच का फोर्स बताओ, कुछ भी मत करिए, केवल क्या करिए, एफ बराबर अभी अभी प्रूफ किया है mu naught by four pi, और बोलिए Q one V one Q two V two by क्या कर दीजिए आर स्क्वायर, अभी अभी प्रूफ किया है, दैट विल आंसर। ओके, अच्छा, अब ये मानने को जब कहे कि इनफाइनाइट है तब जैसा भी क्वेश्चन रहेगा, अब ऑप्शन में एल वाला है कि वी वाला है तो जैसा रहेगा वैसा करेंगे, otherwise this is the most important part. Okay, आ जाओ, हाँ नेक्स्ट पॉइंट, अब आइए अगले पॉइंट पर। यहाँ हम लोग ये क्लियर हो गया, हाँ चलो अब आगे आ जाइए। अब यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चंस हैं, बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। ओके, तो आइए हम लेते हैं पहला क्वेश्चन, क्या लेते हैं बेटा? तो अब एक क्वेश्चन नोट करिए, एक कोई इक्विलैटरल ट्रायंगल है, यस क्वेश्चन फास्ट नोट करिए। कंसीडर, कंसीडर ए इक्विलैटरल लैटरल ट्रायंगल, एक इक्विलैटरल ट्रायंगल बेटा ना, hang, hanged in vertical plane, vertical plane में उसको हैंग किया गया। Most, most important questions, hang in vertical plane in horizontal magnetic field, in horizontal magnetic field B. Clear बेटा? और क्या है, जो इक्विलैटरल ट्रायंगल है, साइड, साइड ऑफ ईच ना, या length of, length of the side of each, तो या साइड ऑफ ईच कर दे तो side of each arm of a triangle इक्वल टू दिया बेटा, एल की वैल्यू दे रहा है L equal to zero point twenty centimetre, twenty centimetre, clear. और इसमें करंट फ्लो कर रही है, करंट आई है, आई कितना बेटा जीरो पॉइंट वन एम्पियर। किसी एग्जाम में आया हुआ है क्वेश्चन बेटा ना, आपके neet में पूछा गया क्वेश्चन है बहुत पहले, चार तीन चार साल हो गए। और एन का मान दे रहा है एन इक्वल टू वन थाउजेंड टर्न्स, ये इतनी वैल्यूज दी हुई हैं। अच्छा, और जो हॉरिजॉन्टल मैग्नेटिक फील्ड है बी, तो यहाँ बी का मान भी दिया बेटा, बी की वैल्यू कितनी दे रहा है तो नोट करिए बी की वैल्यू अब five into ten power five into ten power minus two tesla, ये फील्ड है, क्लियर। और हमको बताना है कि what is, what is torque on it. Okay, clear हो गए। तो what is the torque on it. चलिए मारिए दनादन आंसर तो बेटा, मारो जल्दी। हाँ समझा दूँ आपको, यह कोई एक हॉरिजॉन्टल मैग्नेटिक फील्ड है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है ये। मैं वही वैल्यू लिया हूँ, वही डाटा लिया हूँ जो एग्जाम में आया हुआ है, जो एग्जाम में आया हुआ है वही वैल्यू लिया हूँ बेटा इसका। हो गया। ये कोई मैग्नेटिक फील्ड है, बी की वैल्यू दी हुई है five into ten minus two tesla. Very fast, बहुत ही फास्ट करिए, जल्दी से नोट करिए सारे क्वेश्चंस। हो गया। अब देखिए पहले ही ये क्वेश्चन आए हुए तीन चार साल हो गए। देखो इस तरह से यह एक ट्रायंगल है, ठीक है बेटा, ये ट्रायंगल है ना, यह एक ट्रायंगल है और इसको हैंग किया गया है इसमें ऐसे, इससे हैंग है। अब आपसे पूछ क्या रहा है इसमें, देखो अब एक side, each side of the triangle is equilateral triangle है, सभी साइड आपस में बराबर होंगे, एल एल एल, और सभी साइड बराबर बेटा कितना है वो देख लो बीस सेंटीमीटर, तो एल की वैल्यू है बीस सेंटीमीटर। नंबर ऑफ टर्न्स एक हज़ार टर्न है इसमें। देखिए ये जो है, जो वाइंडिंग है इस पर फ्रेम पर, ये एक हज़ार टर्न है, ठीक। तो यह सपोज करें कि एक कोई नॉन कंडक्टिंग एक फ्रेम है, नॉन कंडक्टिंग, ओके, इस पे वायर की वाइंडिंग एक हज़ार है, फील्ड यह है, और इस तरह से वर्टिकल प्लेन में यह ऐसे हैंग किया गया है, ऊपर से वर्टिकल प्लेन में ऐसे हैंग किया गया है ना, देखो इस तरह से हैंग किया गया है इसे। चलो चलिए निकाल लीजिए आंसर। आई का वैल्यू दिया हुआ है zero point one ampere, number of turns दिया गया है, मैग्नेटिक फील्ड दी गई है, टॉर्क की जल्दी से आंसर निकालिए।
हो गया, हो गया होगा। चलो आ जाओ, देखो अब पहली बात तो यह है कि आप पीछे देखिए थ्योरी सब कुछ हो चुकी है पीछे, इसलिए बिल्कुल आसान क्वेश्चन से स्टार्ट कर रहे हैं। जो पूरी थ्योरी पढ़े हुए हैं तो जम करके न्यूमेरिकल फटाफट आएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी बताने जा रहा हूँ आना ही आना है सब। आखिर आएगा कहाँ से, ये वाला नहीं तो वो वाला, वाला नहीं तो वाला, जानते ही हो, ठीक है ना, लेकिन आना ब्लैक बोर्ड से ही। चलो ओके ना, तो टॉर्क बराबर जल्दी बोलो फार्मूला। टॉर्क बराबर vector M cross vector B, या कैसे लिखते हो, एम बी साइन थीटा लिखते हो ना। ये थीटा हमेशा एम और बी के बीच का एंगल 90 लेते हो, मैक्सिमम टॉर्क कितना होगा, तो थीटा की वैल्यू कितना लिख दिया 90। क्लियर। तो टॉर्क बराबर एम बी। अब टॉर्क बराबर एम बराबर क्या होता है, एन आई ए। अभी पीछे जो एपिसोड, पिछला एपिसोड है सब उसमें प्रूफ है ना, हाँ सब पीछे जो है टॉर्क कैसे निकाले गैल्वेनोमीटर वाला जो एपिसोड है उसमें सब प्रूफ है बेटा। तो टॉर्क बराबर एन आई ए इंटू क्या हुआ, into B. This is the final answer. इसी में हमको वैल्यू पुट कर देनी है सारी, सीधे सीधे टॉर्क पूछा है। अब यहाँ देखिए ये जो इन, अ, हमने यहाँ पे थीटा का मान जो 90 रखा है, थीटा इक्वल 90, ये कहाँ है, किसके बीच का एंगल होता है ये, इसलिए हमने यहाँ पे देखिए साफ साफ लिखा हुआ है वेक्टर एम क्रॉस बी। जानते हैं दो क्रॉस दो वेक्टर राशियों का क्रॉस प्रोडक्ट हमेशा जो एम बी साइन थीटा होता है, तो ये जो थीटा होता है वह इन्हीं दोनों के बीच का एंगल होता है। वेक्टर एम और वेक्टर बी के बीच का एंगल होता है क्या, एम बी साइन थीटा। हमेशा एम बी के बीच का एंगल है। और एम क्या है, एम मैग्नेटिक मोमेंट है, किसका, कॉइल का। तो मैग्नेटिक मोमेंट बार मैग्नेट होता, अभी जो आगे पढ़ेंगे हम लोग उसका भी मैग्नेटिक मोमेंट होता है, ठीक। और यहाँ कॉइल जो होता है मैग्नेटिक मैग्नेटिक बिहेवियर उसके अंदर होता है, यानी कि वो भी एक मैग्नेटिक डाइपोल की तरह से काम करता है कॉइल। तो यहाँ इसके पास भी मैग्नेटिक मोमेंट होता है। अच्छा, अब यह मैग्नेटिक मोमेंट, मैग्नेटिक मोमेंट ठीक वैसे ही होता है जैसे इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट होता है। तो इलेक्ट्रिक डाइपोल आप जब पढ़े हुए हैं पीछे, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट में क्या होता है, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट में डायरेक्शनल प्रॉपर्टी होती है, क्योंकि जानते हैं कि इलेक्ट्रिक डाइपोल का जो डाइपोल मोमेंट होता है वह हमेशा नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ होता है ना। तो जब किसी चीज़ की आप दिशा फिक्स कर देते हैं कि इसी दिशा यही रहेगी, तो डायरेक्शनल प्रॉपर्टी आ गई, यानी कोई दिशात्मक चीज़ उसके अंदर आ गई।
जब आपने किसी चीज़ की दिशा फिक्स कर दिया कि वह यहीं पर रहेगा तो वह चीज़ अवश्य ही वेक्टर बन जाएगी। तो डाइपोल मोमेंट में किसका डाइपोल मोमेंट क्या होता था? एक चार्ज गुणे दो चार्जों के बीच की दूरी। आप जानते हैं कि दूरी भी स्केलर है और चार्ज भी स्केलर है, लेकिन फिर भी कह रहे हैं कि आप डाइपोल मोमेंट वेक्टर है, सदिश राशि है, दो स्केलर चीज़ें हो रही हैं। क्या क्या? चार्ज, जानते हैं डाइपोल कैसे बनता है? एक प्लस चार्ज यहाँ हो, उतना ही एक चार्ज दूसरा उतना ही चार्ज हो लेकिन अपोजिट हो। तो जब दो इक्वल मैग्नीट्यूड के और अपोजिट नेचर के, यानी कि एक प्लस उतना माइनस ना, एक प्लस हो दूसरा उतना ही माइनस हो, एक दूसरे के बहुत ही छोटे डिस्टेंस पर रखे जाते हैं तो उन्हें कहते हैं डाइपोल ना, हिंदी में कहते हैं द्विध्रुव डाइपोल कहते हैं। और चूंकि एक चार्ज ले लीजिए, दोनों में से एक चार्ज ले लीजिए, एक चार्ज और दोनों के बीच की दूरी का गुणन, गुणनफल कर दीजिए, प्रोडक्ट कर दीजिए, कर दिया प्रोडक्ट, एक चार्ज गुणे दोनों के बीच की दूरी। तो दोनों के बीच की दूरी को चाहे एक्स मानिए चाहे एल मानिए, लेकिन कन्वेंशन क्या है, टू एल मानते हैं। कितना? टू एल। तो एक चार्ज कितना हुआ? क्यू, उनके बीच की दूरी कितनी हुई? टू एल। तो क्या मिला गुणा करने पर? टू क्यू एल। इसको बराबर किससे लिखते हो? पी। क्या लिखते हो? पी। पी क्या है? इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट। किधर से किधर को होता है? हमेशा माइनस से प्लस को होता है। कैसी क्वांटिटी अब हो गई? दो स्केलर का गुणनफल किए हो तो कैसी क्वांटिटी हो गई? वेक्टर। क्यों? क्योंकि आपने दिशा जोड़ दिया है कि हमेशा माइनस से प्लस होगा, तो दिशा फिक्स हो गई। तो जब दिशा फिक्स हो गई तो वह वेक्टर बन गया। क्लियर? दिशा फिक्स हुई तो क्या बना? वेक्टर। पक्का? फंटास्टिक। जैसे ठीक वहां पर इलेक्ट्रिक डाइपोल को हमने डिस्कस किया, ठीक वैसे ही मैग्नेटिक डाइपोल होता है। अब मैग्नेटिक डाइपोल में क्या है? वहाँ पी था, यहाँ पर एम है। जैसे वहाँ दिशा फिक्स, वैसे यहाँ भी दिशा फिक्स। तो यह हमेशा कहाँ पर होगा? यह हमेशा कहाँ पे होगा? बोलो जल्दी बोलो। वही जैसे वहाँ पर था, कहाँ से किधर, किधर से किधर को? माइनस से, माइनस से प्लस को। तो वैसे यहाँ पर भी होगा माइनस से प्लस को। लेकिन अब यहाँ माइनस प्लस किसे कहोगे? माइनस प्लस तो होता नहीं। तो जो एन पोल होता है वह प्लस का काम करता है, जो माइनस पोल, जो यस पोल होता है यानी एन एस ध्रुव, एन एस पोल, तो जो एस पोल होता है वह माइनस सपोज कर लो माइंड में, और जो एन होता है उसको प्लस सपोज कर लो माइंड में। तो दिशा किधर से किधर को मिली? यस पोल से एन पोल की तरफ ऑलवेज मिलेगी। यानी कि जहां पर भी जहाँ पर भी डाइपोल का फॉर्मेशन होगा तो वहाँ पर आपको एम की दिशा किधर से किधर को लेनी होगी, एस से एन को लेनी होगी। क्लियर हो गए? यानी कि डायरेक्शन वहाँ भी फिक्स। अब ये जो थीटा आया वो किसके बीच का थीटा था? थीटा एम और बी के बीच का थीटा था। तो मैग्नेटिक फील्ड किधर थी? ये 90 कैसे लिया हम लोगों ने? तो एम और बी के बीच का जो एंगल था वो 90 था। कैसे? कैसे? तो अब जरा देखो, इस पे जो डाला गया एरिया पर जो हम परपेंडिकुलर डालते हैं, एरिया पर जो हमने परपेंडिकुलर डाला है, यही मैग्नेटिक मोमेंट की दिशा है। एरिया पर डाला गया एरिया वेक्टर। तो दिमाग में हमेशा बैठाइए, जितने भी आर्मेचर वगैरह के क्वेश्चंस होंगे, कॉयल के क्वेश्चन, आर्मेचर के क्वेश्चंस, वहाँ पर हमेशा एरिया पर डाला गया परपेंडिकुलर ही मैग्नेटिक मोमेंट की दिशा होगी। क्लियर हो गए? तो ये हमेशा, अब यहाँ लिख दीजिए डीएस, यही दिशा है, नॉर्मल है। तो जब magnetic, magnetic moment M vertical है और फील्ड ब्लैक बोर्ड पर है और एम ब्लैक बोर्ड के 90 पर है ना, परपेंडिकुलर है, तो एंगल दोनों के बीच कितना हो गया 90। इसलिए यहाँ पे क्या लिखा आपने, थीटा बराबर 90। क्लियर? टॉर्क बराबर क्या होता है, एम बी। तो टॉर्क बराबर N I A B. Clear? M बराबर क्या होता है, एन आई ए। एन क्या है, नंबर ऑफ टर्न्स, आई क्या, करंट, ए क्या, एरिया। ओके, बोलो भाई, क्लियर हो गए? चलिए अब जा देखिए इसके आगे क्या करोगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इसके आगे क्या करिएगा। अब कहोगे कि एरिया शेप के पे क्या डिपेंड करेगी। अब यहाँ पर मैं कहूँ कि स्क्वायर था या रेक्टेंगल है, या यहाँ पे देखिए इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो ये डिपेंड किस पर करेगा? क्या शेप पे डिपेंड करेगा? No, it does not depend on the shape, it only depends that what is the value of the area. It does not depend of the shape of the coil, only depends on area. So what will happen now? Putting all the values now, and you can determine the value of now what is the torque acting on here. So therefore the putting value tau barabar N 1000 is given, 10 to the power 3 into I, I is also given 0.1 ampere, so 0.1 ampere. A area, it has to determine that what will be the value of the area, because this is equilateral triangle and what is the area you have to determine this area. तो अभी हम लोग इसको निकालते हैं। और क्या B, B दिया हुआ है 5 into ten power minus two, तो 5 into ten to power minus two, और कुछ नो, बस simple, this is the answer.
Now put all the values, now put the values of the area also. Clear? चलिए नंबर ऑफ टर्न्स टेन पावर थ्री हम लोग ले लिया, एक बार चेक कर लीजिए। नंबर ऑफ टर्न्स आपने ले लिया, लंबाई से दिया ही है, बी के वैल्यू आपने, हाँ बी इक्वल टू इतना फाइव हंड्रेड पावर माइनस टेस्ला में है, तो बी आपने ले लिया, तो एन भी ले लिया, आई भी हो गया, ए निकालना है और बी की आपने वैल्यू ले ली। अब आइए आई का मान कैसे निकालोगे। ओके, सारी वैल्यू रख दिए गए, यहाँ हटा दें हम लोग इसको। चलिए एल की वैल्यू है ट्वेंटी सेंटीमीटर, एल की वैल्यू ट्वेंटी सेंटीमीटर है। ओके चलिए, हाँ आइए अब हम लोग इसकी एरिया निकाल लेते हैं। तो इसकी एरिया आती कितनी है निकाल सकते हैं आप, half into base into height, ये हाइट ये है ना, half into base into height. चलिए तो निकाल दीजिए, हमेशा के लिए कितना हो जाए एक बार निकाल के देख लीजिए। तो एरिया बराबर कितना होता है, एरिया बराबर half into base, base means L, लंबाई एल है, into height, height means this, तो यह एल है, यह एंगल कितना बनेगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल साठ डिग्री बनेगा, तो हाइट कितनी हो गई एल साइन सिक्सटी, तो L sine sixty. Solve this, A will be how much, half L square sine sixty root three by two. What will be here, root three by four, root three by four L square. तो keep in mind always the area of equilateral triangle is root three by four L square. Now putting here the value of A, torque will be how much, ten power, ten power minus two है, यहाँ पर टेन पावर थ्री है, हटा दीजिए, दो यहाँ से कैंसिल हो गया, एक दस बचा, एक दस से यहाँ मल्टीप्लाई कर दीजिए, एक दस मल्टीप्लाई कर दिए, भी वन भी हट गया, बचा क्या फाइव बचा हुआ है, पॉइंट वन हट गया, टेन पावर थ्री हट गया, टेन पावर माइनस टू हट गया, फाइव बचा हुआ है, इंटू एल एरिया, एरिया के वैल्यू यहाँ से ले लीजिए, root three upon four into क्या एल स्क्वायर। चलिए अभी हम एल स्क्वायर की वैल्यू यहाँ पुट करते हैं आगे, हो गया बेटा, यहाँ तक पहुँच गए सब लोग। नोट दिस, कैसे numerical करेंगे अच्छी तरह से समझिए ना, क्योंकि थ्योरी बेटा तो बहुत ही आसान होती है, उसका physics की धुनाई, ये पढ़ाई नहीं है धुनाई, तो physics से धुनाई मीन्स क्या कि थ्योरी को तो पहले मास्टरपीस बनी है, थ्योरी ज़बरदस्त तैयार हो पहले, और फिर उसका इम्प्लीमेंटेशन। Physics क्यों physics है, क्योंकि थ्योरी को numerical पे अप्लाई करना ही मेन physics है, नहीं तो गुणा भाग तो सब लोग कर लेते हैं।
कैसे अप्लाई करोगे उसको जो सीखा है थ्योरी में, देखिए वही चीज़ हो रही है। अब ऐसे ही अभी सारे गैल्वेनोमीटर के अमीटर के ना सारे न्यूमेरिकल्स आने हैं, ठीक है। बहुत अच्छे अच्छे, बहुत टेक्निकल है ये सारे क्वेश्चंस इस चैप्टर के, बहुत टेक्निकल होते हैं, टफ पोर्शन है थोड़ा इन कंपेरिजन टू अदर, ठीक। मैग्नेटिज्म के क्वेश्चंस यदि अच्छे क्वेश्चंस आ गए, यदि हल्के फुल्के क्वेश्चंस हैं तो कोई भी बच्चा कर देगा। अब यह बराबर कोई भी आ गया कोई बच्चा कर देगा, लेकिन थोड़ा ठीक ठाक आया तब क्या होगा, तो वही करेगा जो पी हंड्रेड physics का स्टूडेंट होगा। ओके, तो यू आर लकी, आप लकी हो बेटा कि पढ़ रहे हो पी हंड्रेड physics. ओके, फिलहाल okay, come on the point, what will be the answer now. तो सॉल्व हो गया, देखो तो, हाँ आंसर बोलो जल्दी, हो गया होगा, कितना टाइम ले लेंगे भाई, निकल गया। चलो आ जाओ, मैं भी देखूं क्या हुआ, आ जाओ। तो हाँ चलिए मैं भी देखूं। तो टॉर्क कितना लगा, फाइव, टॉर्क इक्वल टू फाइव और क्या root three into L square, और एल था हम लोग का ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो twenty into ten power minus two centimetre का था, मीटर बना दिया, स्क्वायर कर दिया, अपान नीचे फोर आया हुआ, देखो फोर आया हुआ, बस सॉल्व कर दो और छोटा करो इसको, तो टॉर्क बराबर कितना बेटा, five root three into twenty का whole square, four hundred into ten power minus four. तो टॉर्क बराबर कितना बेटा, five root three, five root three, twenty का whole square four hundred, ten power minus four upon four, four से हटा दो, टॉर्क बराबर कितना हुआ, फाइव रूट थ्री इंटू ये यहाँ बचा है हंड्रेड और अभी फोर टेन पावर फोर है, टेन पावर माइनस फोर है बेटा, तो यहाँ से ये हाँ तो देखो ये फोर हट गया है, अब दो जीरो है, दो जीरो हटा दीजिए, तो टेन पावर माइनस टू हो गया, तो five root three into ten power minus two हो गया, दैट इज द आंसर। हाँ बस इसी के आंसर मार दिए, फाइनल आंसर है, क्या आया, newton metre. Root three one point seven three two, चाहे तो मल्टीप्लाई कर दे, otherwise five root three into ten power minus two newton metre. This is the fantastic answer of the question. आइए अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गया, अच्छी तरह देखिए एक बार। चलिए अगला क्वेश्चन नेक्स्ट।
हम्म, अगला क्वेश्चन क्या बेटा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, IIT में आया हुआ एक क्वेश्चन है जो मैं आपको आगे देने जा रहा हूँ। हाँ, numerical हम लोग ऐसे ही सार एक एक numerical सारे चैप्टर पूरे physics के सब सॉल्व कर डालेंगे ब्लैक बोर्ड पे। ओके, जब के देखिए, ओके चलिए आ जाओ। यहाँ पर एक दिया है वाई एक्सिस, ये वाई एक्सिस है, ये है एक्स एक्सिस। तो एक्सिस मत लिखिए, हो गया, आप समझ गए क्या है, ठीक है। ये एक्स एक्सिस, जेड कहाँ है, Z in the space, Z in the space, okay. और कह रहा है कि वाई एक्सिस के राइट हैंड में there is a field, there A I I T में क्वेश्चन पूछा गया, तो there is a field B equal to minus B naught K, there is a field B equal to B naught K in, in right direction, in right direction of y axis, okay, in right direction of y axis. पहले लाइन लिख लीजिए क्योंकि इसको हटाना पड़ेगा, मिटाना है हमको बेटा, जल्दी लिखो। बी बराबर B naught K in right direction of the Y axis. तो right direction of Y axis कहाँ पर है, this is the direction, right, ये सब राइट पड़ेगा, ये सब ना, ये सब राइट ही है, ये सब राइट हो गया। Okay, this is the question. अब पूछा गया आपसे, हो गया, नोट कर लिया बेटा, चलो आ जाइए। अब क्या कह रहा है क्वेश्चन में, कह रहा है कि एक इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन है, यह एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक, एक इलेक्ट्रॉन बेटा ई, और यह यू वेलोसिटी से, यू वेलोसिटी से वाई बराबर जीरो पर इंटर करता है। तो a electron, an electron enters in field at y बराबर zero with speed, with speed u, with speed u, u speed से इंटर किया, क्लियर।
क्लियर हो गया? जल्दी बनाओ, फास्ट, तेजी से करिए, बहुत फास्ट करिए। हो गया? अब चलो, अब कह रहा है कि when it comes out with velocity v, क्या है कि v velocity से बाहर आता है, तो चार ऑप्शन दे दिया अच्छा अच्छा बना करके, A B C D, A B C D, चार ऑप्शन दिया। क्या क्या ऑप्शन दिया? चलो ए बी सी डी, हाँ क्या चार ऑप्शन दिया? ए इक्वल टू वी बराबर यू, ठीक, वी बराबर यू, दो ऑप्शन में वी बराबर यू दिया। और क्या दिया? Y equal to y greater than zero, और दूसरे में कह दिया कि y लेस देन जीरो। सब क्लियर हो रहा ना? V equal to u and y greater than zero, v equal to u, y less than zero. और तीसरा ऑप्शन क्या था? C, v greater than u, y equal to y greater than zero, और v less than u, y less than zero. Okay, जो अच्छा लगे मार दीजिए निशान। IIT में बहुत पहले पूछा, यह NEET के लिए संभावित क्वेश्चन में से, ये गेस क्वेश्चन में से यह एक क्वेश्चन है ना, जो मैं इस साल के लिए गेस कर रहा हूँ। ओके, मारो जल्दी निशान, हम्म, जल्दी करिए, मेरे बताने के पहले ना एक बार इस पे दिमाग ज़रूर लगाइए कि क्या हो सकता है। हम बताने जा रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं हम, लेकिन आप मेरे बताने के पहले ज़रूर एक बार, हाँ, एक बार प्रयास जरूर करिए वहाँ पर। कर लिया? चलो मैं ही करूँ, हम्म, मैं करूँ, चलो कोई बात नहीं, आ जाओ। देखो यहाँ पे आपको एक फील्ड दी हुई है, राइट हैंड में फील्ड है, लेफ्ट हैंड में नहीं है। जब ये निकलेगा बाहर, इलेक्ट्रॉन निकलेगा, पहले कहाँ तो निकलेगा कहाँ है कि नहीं, निकलेगा कैसे, क्यों निकलेगा, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि उसी में राउंड करे?
उसी के अंदर रहे, फील्ड के अंदर ही इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करे, इट इज आल्सो पॉसिबल। चलिए देखते हैं। तो इसको गहराई से समझने की ज़रूरत है। थ्योरी हल्की फुल्की तो सब जानते हैं, एफ बाबा क्यू भी, भी लगता है सब जानता है, कोई ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा जो आई टी में बैठेगा और NEET में बैठेगा वो जानता नहीं होगा, वो सब इतना पढ़ के जाते हैं। उसका इम्प्लीमेंटेशन, उसको लगना कैसे है, यही वे लोग जानते हैं जिनको सेलेक्ट होना होता है। तो चलिए फिलहाल आ जाओ। यह है इलेक्ट्रॉन, यह इलेक्ट्रॉन। पहली बात यह है कि y बराबर जीरो पर इंटर किया है, मीन्स यहाँ पे इंटर किया है, यहाँ जहाँ इंटर किया है अब वहाँ से आगे सोचना है। इंटर करते समय इसकी वेलोसिटी u है, ये क्वेश्चन में दिया कि इंटर करते समय वेलोसिटी u है, u वेलोसिटी से इंटर किया है, क्लियर, U वेलोसिटी से इंटर किया है। अब इंटर करते समय वेलोसिटी u है, ओके कम ऑन, हमको बताना कि यस फोर्स कहाँ लगा, फोर्स कहाँ लगा। फोर्स के लिए क्या करें, फोर्स के लिए क्या करें, तुरंत apply the law, apply the law, या देख रहे हैं ऊपर, देख रहे हो ऊपर फोर्स ऊपर लग रहा है। लेकिन जानते हो कि फ्लेमिंग का left hand rule positive charge के लिए है बेटा, किसके लिए, पॉजिटिव चार्ज के लिए। और हमने आपको पीछे थ्योरी में सिखाया है कि पॉजिटिव चार्ज के लिए निकालिएगा, जो डायरेक्शन आएगा उसका उल्टा कर दीजिएगा तो नेगेटिव का निकल जाएगा। फिर से बोलिए, पॉजिटिव चार्ज के लिए आप ला लगाइएगा, पॉजिटिव चार्ज के लिए निकालिएगा और जो भी आएगा उसको रिवर्स करिएगा, उसका उल्टा करिएगा, माइनस के लिए हो जाएगा, पक्का। आ जाइए फिर से देखिए, लगाइए, कहाँ लगाया, ऊपर देखिए, लगा दिया, लगा दिया, देखिए फोर्स ऊपर लग रहा, तो यह ऊपर किस लिए ला, ला, लगा, प्लस के लिए, और हमारा इलेक्ट्रॉन है तो ठीक उसका उल्टा हुआ, ठीक उल्टा यानी नीचे फोर्स लगा, तो फोर्स इस पर लग रहा है नीचे की तरफ, यानी डाउनवर्ड फोर्स। जानते हैं क्या होता है, जब कभी कोई फोर्स किसी वेलोसिटी के 90 डिग्री पर पड़ता है तो 90 डिग्री कंसेप्ट। जब कभी कहीं पर भी कोई भी वेलोसिटी हो और इसके 90, जैसे मान लीजिए हमारा इलेक्ट्रॉन है जा रहा है, इसके 90 पर फोर्स लग गया, वेलोसिटी हमारी यहाँ है, फोर्स हमारा यहाँ है, तो कौन सा लॉ, 90 डिग्री कंसेप्ट। कौन सा लॉ, 90 डिग्री concept. 90 degree concept में क्या होता है कि जब भी कभी भी, जब भी कभी भी फोर्स और वेलोसिटी के बीच का एंगल 90 हो जाता है तो वह स्पीड कभी बदलती नहीं है, उस एक्सिस पर उसकी स्पीड हमेशा के लिए क्या बनी रहती है, ऑलवेज दैट विल कांस्टेंट।
हाँ, अब जो बच्चे नहीं पढ़े होंगे ये बात 90 डिग्री क्या होता है, तो आप वन डी जाइए पीछे बैक वीडियो में और वहाँ पर 90 डिग्री टाइटल होगी, हेडिंग होगी, एक 90 डिग्री कंसेप्ट, उस वीडियो को तुरंत देखिए कि व्हाट इज़ द 90 डिग्री। इसलिए सारे वीडियो को मैकेनिक्स वन डी का हो ना, कोई भी हो वीडियो, सिस्टमेटिक अच्छी तरह से साफ पीछे पढ़ते जाइए, नोट्स बनाते जाइए फर्स्ट क्लास। चलिए, तो 90 degree concept, now the velocity will be constant. ये वेलोसिटी कभी बदल नहीं सकती, यह वेलोसिटी कभी बदल नहीं सकती, चाहे वो, चाहे वो, चाहे जहाँ चला जाए। और एक बात और है कि यह फोर्स मैग्नेटिक है, एफ एम है, एफ एम मैग्नेटिक फोर्स कभी वेलोसिटी, कभी इसके वेलोसिटी को बढ़ा ही नहीं सकता, क्योंकि जो जानते हैं कि charge particle जब इंटर करता है मैग्नेटिक फील्ड में और जो 90 पे डिग्री पे कर रहा होता है तो सर्कुलर मोशन बनाता करता है, और जब वह सर्किल का फॉर्मेशन कर रहा होता है तो सर, तो सर्किल का फॉर्मेशन कर रहा होता है तो सेंट्रीपिटल फोर्स वही मैग्नेटिक फोर्स प्रोवाइड करता है। तो मैग्नेटिक फोर्स एफ एम बराबर Q V B sine theta sine 90 always, तो एफ बराबर क्यू वी बी, तो वह हमेशा क्या प्रोवाइड करेगा, रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स। और जब चूंकि वह रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स हमेशा प्रोवाइड कर रहा है ना, हमेशा प्रोवाइड कर रहा है ना, और 90 पर है तो कभी भी वह अपनी स्पीड को बदल ही नहीं सकता। तो जानते हो अब यहाँ पे सर्कुलर मोशन की ज़रूरत है, तो पीछे सर्कुलर मोशन का पूरा होल वीडियो है, सर्कुलर मोशन पढ़ो तब आगे बढ़ो, पीछे का पहले पूरा क्लियर रहे कंसेप्ट 100%। अब सर्कुलर मोशन की बात आई तो जानते हो कि कभी भी सेंट्रीपिटल फोर्स, कभी भी सेंट्रीपिटल फोर्स कोई वर्क नहीं करता। Centripetal force never work, and this, this is reason that why there is no any requirement of the power for the centripetal force. हाँ, मैंने पीछे एग्जांपल दिया था कि चंदा मामा पृथ्वी के चारों तरफ सर्कुलर मोशन कर रहे हैं, कब से कर रहे हैं, from the big bang theory, करोड़ों सालों से कर रहे हैं। क्या उनको किसी पावर की ज़रूरत है? नो, नहीं। जस्ट वैसे ही यहाँ क्या होगा, यहाँ पर देख रहे हैं 90 degree concept, speed will now the constant. अब ये होगा क्या, अब ये charge particle आगे बढ़ता रहेगा क्योंकि स्पीड इसकी कांस्टेंट है, तो एक्स एक्सिस पर उसी स्पीड से जाता रहेगा और इस फोर्स के जिधर फोर्स लगा है उधर क्या करेगा, वह मूव करेगा, टर्न करेगा, उधर करेगा। अब जब देखिए क्या होगा, इसका पाथ कैसा बनेगा, तो सर्कल का, सर्कल का फॉर्मेशन होगा, सर्कुलर मोशन कराएगा। देखिए अब थोड़ा सा टेंड किया, घूमा। अब देखिए नीचे की तरफ फोर्स लगा ना, तो जब नीचे की तरफ थोड़ा सा फोर्स लगा तो वेलोसिटी कुछ शिफ्ट हो गई होगी, तिरछा हुई होगी ना। चलिए करिए, करिए, देखिए अभी देखिए अब ऊपर जा रहा है ना, यहाँ पर ऐसे कर दे, देखिए अब यहाँ पे, हाँ अब फोर्स इधर जा रहा है ऊपर, लेकिन आपका इलेक्ट्रॉन है ना तो ठीक इसके उल्टा, देख रहे हैं ना। तो देखिए अब फोर्स यहाँ पहले ऐसे लगा था, फिर ऐसे हुआ, देख रहे हैं ऐसे हुआ, फिर और देखिए अब लगाइए और अब यहीं से सर्किल बनाता हुआ घूमता जाएगा और देखिए यहाँ से बाहर निकल गया। सपोज करिए कि बाहर जब वो निकला तो उसकी वेलोसिटी we थी, क्योंकि कहा है कि an electron enters in the field at y बराबर zero with speed u when it comes out with velocity v, और v बराबर क्या है, तो वेरी सिंपल है। आप जानते हैं कि जो, जो इसकी स्पीड है वो कभी बदल नहीं सकती। स्पीड को कौन बदलेगा? कोई नहीं। क्यों? एक ही फोर्स अवेलेबल है यहाँ पर, एफ एम, एक ही फोर्स अवेलेबल है ना बेटा, एफ एम। और एफ एम क्या करेगा? देखिए अब जहाँ निकल, जहाँ इंटर किया था लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के अनुसार, जहाँ इंटर किया था वहीं पर छोड़ देगा। और बनाया क्या, अब क्या कहेंगे कि जस्ट इसका मिड पॉइंट जहाँ छोड़ा है, जस्ट इसका मिड पॉइंट सेंटर होगा, इस सर्किल का जस्ट मिड पॉइंट सेंटर होगा। और आर बराबर क्या बना? आर बराबर रेडियस, आर बराबर M V by Q V, R बराबर कितना बना? रेडियस है ना ये, तो आर बराबर, आर बराबर M V by Q B. Clear हो गए फिलहाल? तो आपका आंसर क्या हुआ? इन चारों में से किस पे निशान मारना था? मारिए, अब तो सब सामने है। स्पीड में कोई चेंज हुआ नहीं, स्पीड में चेंज हो ही नहीं सकता, आप जानते हैं। कौन करेगा? किसी को चाहिए ना। मान लो कि उसकी एक्स एक्सिस पर स्पीड है यू, अब वो घूम करके सर्किल बनाता फिर वापस जा रहा है, तो स्पीड की दिशा में कोई तो कोई, यानी कि वेलोसिटी के दिशा में कोई ना कोई फोर्स चाहिए ना जो उसको एक्सीलरेट करे। क्या कोई फोर्स है? कॉमन सेंस, क्या कोई फोर्स है? नो। तो एक्सीलरेट कौन करेगा? कोई नहीं। एक फोर्स ही है केवल, कौन सा? मैग्नेटिक। मैग्नेटिक का काम क्या है? उसको वृत्तीय गति कराना, यानी सर्कुलर मोशन कराना। आज जब सर्कुलर मोशन करेगा तो मैग्नेटिक फोर्स का काम क्या है? सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करना। और सेंट्रीपिटल फोर्स कभी कोई काम करता नहीं, तो मैग्नेटिक फोर्स कभी कोई काम करेगा नहीं, यह कभी स्पीड को बढ़ा सकता नहीं। तो जिस स्पीड से इंटर किया था वो स्पीड फाइनली क्या बनी रही? कांस्टेंट। Very simple concept. क्या पढ़ रहे हैं? Physics, पी हंड्रेड physics ना। अच्छा, मैग्नेटिज्म, हाँ मैग्नेटिक इफेक्ट, ओके।
तो what is the motion of the charge particle in the magnetic, magnetic field. चलो अब आ जाइए, तो आंसर किसको मार दें। अब ये तो कंफर्म हुआ कि v बराबर u ही वाला को ये सही है, v ग्रेटर v लेस दोनों नहीं हो सकते, ना ही एक्सेलरेशन मिलेगा, ना ही रिटार्डेशन मिलेगा, ना वेलोसिटी बढ़ सकती है, ना घट सकती है। तो v बराबर u, v बराबर u वाला ही सही है। अब सवाल ये कि ये वाला कि ये वाला, तो y greater than zero, greater than zero means देखिए ग्रेटर देन जीरो की जब बात करेंगे ना, मीन्स कि ऊपर y डिस्टेंस है तो ऊपर हो गया, डिस्टेंस मीन्स डिस्प्लेसमेंट है यहाँ पे बेटा, डिस्प्लेसमेंट तो प्लस में है, ग्रेटर देन y, y greater than zero देने का सेंस है कि हम यहाँ प्लस है ना, तो ऊपर ये y देखो बेटा माइंड हियर, ये y बराबर जीरो है, ऊपर जाओगे कहो y बराबर प्लस हो गया, यानी कि y ग्रेटर देन जीरो हो गया, और जब नीचे जाओगे तो कहोगे y लेस देन जीरो हो गया। तो किस पर निशान मारना था हमको, v equal to u y less than zero, यानी जीरो से कम मीन्स कि y में है, जीरो से कम मीन्स y में है। और जब हम y ग्रेटर देन जीरो करोगे तो यानी कि प्लस में है, ओके, और y में यानी नीचे माइनस में है, इसका मतलब कि तो मारना था निशान किस पर, ऑप्शन नंबर बी पर, दैट इज आंसर। और यहीं से कि मिलता जुलता क्वेश्चन आता है, क्या इसी पे एक बार आईआईटी में ये दिया गया था कि कोई एक दीवार है सामने, एक कोई वाल है, और जहां चार्ज पार्टिकल इंटर कर रहा है उसके ना, जहां इंटर कर रहा है, यही क्वेश्चन को बना दिया जाए क्वेश्चन, तो जहां चार्ज पार्टिकल इंटर किया यहां पर सामने एक वाल है, एक दीवार है, यह चार्ज, यह चार्ज पार्टिकल इससे इसका कोलिजन न होने पाए दीवार से, तो मैक्सिमम दूरी इसकी क्या होनी चाहिए थी। माना कि यह डी है ना, तो वेरी फैंटास्टिक क्वेश्चन कि इससे डिस्टेंस यानी कि कोलिजन ना होने पाए तो मैक्सिमम डिस्टेंस दोनों वाल के बीच का, यानी कि एक्स बराबर जीरो से दीवार कितनी दूरी पर होनी चाहिए, मीन्स डी या डिस्टेंस कितनी होनी चाहिए दोनों के बीच की। आइए ये दूसरा क्वेश्चन इसी से प्रूफ कर दिया जाए यहीं पर। चलो आ जाओ देखो, तो ये भी क्वेश्चन आया हुआ आपके एग्जाम में। तो अब ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल, चूंकि यहाँ तक पहुँचे हुए, यहाँ तक किए हुए हैं, तो आप यहीं से इसका आंसर मार सकते हैं। कैसे, यदि प्लस चार्ज है, प्लस चार्ज इंटर कर रहा है तो ये डायग्राम ऊपर जाना है, माइनस इंटर कर रहा है तो डायग्राम नीचे जाना है, जाना है ना, चार्ज पर यहाँ से इंटर करना है। ओके आइए, ये दोनों में अब चाहे वो प्लस लिया जाए और चाहे माइनस, हम दोनों लेके समझ लेते हैं हम लोग। चलो देखो, कोई ले लिया जाए समझने के लिए पहले। आइए, ये चार्ज पार्टिकल गया, मान लीजिए कि ऐसे निकल रहा बाहर, सर्कुलर मोशन करना ही है, जहाँ पे इंटर किया उसी के सामने बाहर निकल जाएगा ना, सेमी सर्किल का फॉर्मेशन करेगा, सेमी सर्किल। चलो अभी माइनस होता तो यहाँ से निकल गया होता, इससे ऐसे निकल, निकल जाता। चलिए अब कह रहा है क्वेश्चन में कि यहाँ पर कोलिजन ना होने पाए दोनों का आपस में, और ये डिस्टेंस को कह रहा है डी। इसका मतलब आप ये है कि आर बराबर जानते हो जो अभी रेडियस बनेगा ना, ये तो रेडियस, हम्म, रेडियस क्या बना, सेंटर ही होगा, ये डिस्टेंस डी के बराबर है, यही हमारा रेडियस है। यदि पूरी सर्किल बनती तो ऐसे बनती, हाँ पूरी सर्किल ऐसे बनती हमारी, चार्ज पार्टिकल ऐसे बाहर निकलेगा तो ये दोनों के बीच ये डायमीटर बना, डायमीटर का सेंटर रेडियस बना, हाँ, डायमीटर का सेंटर ये सेंटर बना, और यहाँ से यह डिस्टेंस रेडियस बना, यह डिस्टेंस रेडियस बना, यह डिस्टेंस भी रेडियस बना आर। अब देख रहे हो कि डी कितना, मीन्स आर का मान हर हाल में कितना होना चाहिए, तो R should be less or equal to क्या, क्या डी, मीन्स आप ये कहेंगे कि D should be greater or equal to R, means कि डी कितना होना चाहिए, D should be greater than or equal to किसके आर बराबर M V upon Q V. Okay, this is the answer. लेकिन इक्वल पे, इक्वल पे तो कोलिजन हो जाएगा, टक्कर हो जाएगी, हो जाएगी ना, तो कोलिजन ना होने पाए कह रहा है, इसको हटा दीजिए। डी का मान M V upon Q V से ज़्यादा होना चाहिए, तो ये चार्ज पार्टिकल इंटर करेगा फील्ड में, ये चार्ज पार्टिकल इंटर करेगा फील्ड में और कोलिजन नहीं होगा। ये किसके लिए हुआ, प्लस क्यू चार्ज के लिए, और ये किसके लिए हुआ, माइनस क्यू चार्ज के लिए। ओके, तो there will be no collision, there will no collision, उनके बीच कोलिजन नहीं होगा। ओके, आइए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट हटा, अगला क्वेश्चन। चलिए देखो, अब जैसे मान लिया जाए कोलिजन की बात रही तो यहीं कोलिजन पे हम एक और क्वेश्चन ले लें। कोलिजन की बात हुई तो कोलिजन पे ही एक और क्वेश्चन ले लिया जाए। आइए, क्या ये दो चार्ज पार्टिकल है, इनके बीच की डिस्टेंस डी है, इनके बीच की डिस्टेंस डी है, दोनों मूव कर रहे हैं, कहाँ पर, किसी फील्ड में, है ना।
हो गया। चलो, और सपोज करिए कि हाँ, सपोज किया जाए कि एक इसमें से प्लस ले लिया जाए बेटा, एक इसमें प्लस क्यू है, एक माइनस क्यू है और एक इसमें से प्लस क्यू है। तो माइनस वाला कौन है ना, हाँ ये माइनस है, ये प्लस है, दोनों क्यू हैं, क्यू दोनों के बीच डिस्टेंस डी है। ओके, हाँ फील्ड इनसाइड है। चलिए, दोनों एक ही साथ, दोनों एक ही साथ फील्ड में इंटर करते हैं, तो देखा जाए क्या होगा। ये प्लस फोर्स ऊपर, इस पे फोर्स ऊपर लगना शुरू हो गया, ये माइनस, तो देखिए माइनस, इस पर भी फोर्स प्लस रहता तो ऊपर लगता, माइनस है तो नीचे लगना शुरू हो जाएगा। इस पर फोर्स काम करना शुरू किया नीचे और इस पर फोर्स लगा ऊपर। क्लियर हो गया। अब होगा क्या, ये अपना रेडियस बनाएगा, ये अपना रेडियस बनाएगा। क्योंकि इधर मैग्नेटिक फील्ड है नहीं, दिखाया नहीं गया, ये अपना सेमी सर्किल बनाएगा। अभी अभी देखा आपने, बनाएगा, एकदम बराबर करेगा, बीच में रहे, हाँ ज़्यादा हो गया। ये अपना बनाएगा, सेमी सर्किल बनाएगा, और ये अपना बनाएगा। क्योंकि सारी वैल्यू बराबर है, सारी वैल्यू बराबर है, क्यू क्यू ना, सब कुछ बराबर है, तो इनका कहाँ कोलिजन हो जाएगा, यहाँ पर देखिए, ये, ये कहाँ कोलाइड कर जाएंगे, इस पॉइंट पर। तो इनका आपस में कोलिजन ना होने पाए, इसके लिए क्या चाहिए, अब जरा देखिएगा, ये क्या बना, इसका सेंटर, ये क्या बना, इसका सेंटर बना। तो ये क्या है, ये टू आर है ना, टू आर है ना, ये डायमीटर है ना उसका, और ये क्या है, ये भी टू आर है, ये इसका डायमीटर है। लेकिन चूंकि सारी वैल्यू बराबर है इसलिए दोनों का two R two R means की फोर आर। तो देख रहे हैं कि फोर आर की वैल्यू कम होनी चाहिए हर हाल में, यानी कि डी की वैल्यू हर हाल में कोलिजन ना होने पाए तो डी की वैल्यू फोर आर से ज़्यादा चाहिए। देखिए डी माइंड, डी की वैल्यू फोर आर से ज़्यादा चाहिए। सारी numerical वैल्यू ये क्यू है या भी क्यू है, एक ही फील्ड है दोनों की, तो डी की वैल्यू हर हाल में फोर आर से ज़्यादा चाहिए, चाहिए। अब D should be greater to avoid collision, to avoid कोलिजन, इनका आपस में टक्कर ना होने पाए। तो डी की वैल्यू देखिए 4 और आर, आर बराबर जानते हैं M V upon Q V, या दिस इज द आंसर। तो यहाँ से मार देंगे तो कोई भी क्वेश्चन इस तरह से आएगा तो आप ऐसा करेंगे। यहाँ पे देख रहे हैं ये नेगेटिव चार्ज है बाहर निकलेगा, ये प्लस चार्ज है ये भी जाएगा, सारी वैल्यू बराबर है, दोनों यहाँ पे कोलिजन हो जाएगा। ना होने पाए तो डी थोड़ा सा और चाहिए, किससे, दोनों के रेडियस से। तो फोर एम वी, क्योंकि देखिए ये फिर से देखिए एक बार, ये डायमीटर बनेगा, डायमीटर मीन्स टू आर, ये भी two R, two R, two R, four R, तो डी की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, फोर आर के बराबर, यानी कि थोड़ा डी की वैल्यू फोर आर से थोड़ी सी ज़्यादा, तो थोड़ी सी इससे ज़्यादा तो कोलिजन नहीं होगा। और यदि बराबर हुआ या लेस हुआ तो कोलिजन हो जाएगा। ओके फैंटास्टिक। तो क्या पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, हाँ कोलिजन, हाँ charge particle का मैग्नेटिक फील्ड में कोलिजन अवॉइड करने के लिए क्या करना होगा, तो दिस इज द टॉपिक। चलिए अब आते हैं हम दूसरे न्यूमेरिकल पर। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ अब आ जाइए। और क्वेश्चन है हम लोगों का कि एक कोई मैग्नेटिक, अ, आर्मेचर कॉइल एक है, यहाँ पर एक दो पोल लगे हुए हैं बेटा। हाँ बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये, तो सिंपल क्वेश्चन है बिल्कुल ही। आ जाइए, एक आर्मेचर कॉइल है, ए साइड एल बराबर 15 सेंटीमीटर और यह भी 15 सेंटीमीटर दी हुई है, ये साइड भी, और ये number of turns, number there are a number of turns, okay there are a number of turns, okay like this, कितने, तो टर्न्स इक्वल टू 100, और ये एन और ये एस है ना, और ये क्या है, आर्मेचर कॉइल है, ये आर्मेचर कॉइल है और ये वायर है, वायर में करंट फ्लो कर रही है, वायर में करंट फ्लो कर रही है like this, I I current I. और इस क्वेश्चन में बताना है हम लोगों को कि ना कि बी की वैल्यू जो यहाँ मैग्नेटिक फील्ड है, तो जो फील्ड बेटा बी वह है 0.5 टेस्ला। हाँ जल्दी से टॉर्क का मान बता दीजिए, तो टॉर्क की वैल्यू बता दीजिए। हाँ आई की वैल्यू है, आई वैल्यू, आई की वैल्यू दिया हुआ है क्वेश्चन बेटा जो आया है एग्जाम में 1 एम्पियर, तो आई इक्वल टू 1 एम्पियर। और पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है कि what will be the direction of, what will be the value of the torque and direction of rotation. जल्दी मारिए निशान।
बी भी हो गया, या एल ये भी 15 सेंटीमीटर, भी 15 सेंटीमीटर स्क्वायर है, आई की वैल्यू दी हुई, तो करना क्या, बस एक लाइन का क्वेश्चन है, आपकी एग्जाम में आया हुआ सवाल है। टॉर्क बराबर कितना होता है, N I A into B sine 90 degree, वो हमेशा 90 होगा ना, मैक्सिमम टॉर्क तभी निकलेगा। तो टॉर्क बराबर एन, कितना नंबर ऑफ टर्न्स है, 100, एम्पियर करंट 1, बी का मान 0.5, बस साइन 91 हो गया। ये एक लाइन का क्वेश्चन है। तो कितना हो गया ये, आ, एक जीरो हटा तो 5 हो गया, 50 हो गया, 50 न्यूटन मीटर। ओके, अब, अब सवाल यह है कि यह किस डायरेक्शन में रोटेट करेगा, है ना, किस डायरेक्शन में ये रोटेट करेगा, ये देखना आपको, ठीक। हम्म, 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 सोचिए सोचिए आप भी, देखिए। चलिए इस साइड को आप ले लीजिए, इस साइड को आप ले लीजिए, ले लिया। चलिए क्या होगा भाई, इसके बीच की फील्ड यूनिफॉर्म है, है कि नहीं। देखिए ये एन एस बी का मान कांस्टेंट दिया हुआ है, तो यह फील्ड हम क्या मानेंगे, यहाँ से यहाँ तक क्या मानेंगे, यूनिफॉर्म मानेंगे, मानेंगे ना। चलो अब इस पे जा देखिए फोर्स की, अभी यदि मैग्नेटिक फील्ड के प्लेन में है यह प्रेजेंट टाइम में, तो जब यह मैग्नेटिक फील्ड हॉरिजॉन्टल है ना, आ मेरा कॉइल भी हॉरिजॉन्टल है, ठीक। अभी अभी पीछे क्वेश्चन में क्या सिखाया हूँ, इस पे परपेंडिकुलर डाला जाता है, ये देखो ये हुआ परपेंडिकुलर। तो जब ये परपेंडिकुलर हुआ और ये मैग्नेटिक फील्ड है, तो दोनों के बीच का एंगल 90, तो 90 आपने लिया वहाँ पे, ले लिया। चलो अब जा देखो भाई, तो ये बी आपका इधर है, यानी कि बी किस पर है, देखो बेटा बी किस पर है, ध्यान देना, बी किस पर है, बी आपका एक्स पर है। और मान लो कि यह ना, ये जेड है, तो यह जेड है, है कि नहीं, देखो जेड है ना। अब मैं पूछूं कि टॉर्क किस दिशा में लग रहा है, तो क्या लिखते हो टॉर्क के लिए, आप लिखते हैं टॉर्क बराबर vector M cross vector B. तो एम किधर है, एम किधर है बेटा, जेड पर। जेड मीन्स निकालने का तरीका मैं बता रहा हूँ आपको, एम किधर है, जेड, जेड मीन्स के, बी किधर है? एक्स, एक्स मीन्स आई, और के, के क्रॉस आई, के क्रॉस आई बराबर कितना बेटा? के क्रॉस आई बराबर जे, क्लॉकवाइज जे। जे कहाँ पर है? जब ये हुआ एक्स, ये हुआ वाई, तो जेड किधर है? वाह, ये हुआ एक्स, ये हुआ, इसको क्या बोला गया है? ज-, इसको क्या बोले हैं हम लोग? आ, इसको लिए हैं हम लोग जेड। देखो बेटा, ये है जेड, ये है एक्स, तो ये कौन सा हुआ? वाई। टॉर्क किधर लग रहा है? वाई डायरेक्शन में लग रहा है ना, तो इस पर भी टॉर्क किधर लगा बेटा? वाई डायरेक्शन। वाई डायरेक्शन किधर है? वाई डायरेक्शन, ये है एक्स ब्लैक बोर्ड पर, वाई डायरेक्शन में होगा वाई डायरेक्शन। तो मैं यदि कहूँ कि टॉर्क किधर लग रहा है, तो आप कहेंगे कि टॉर्क ये जो लगा हुआ है ना टॉर्क, तो ये किधर लगा बेटा? Along the Y axis according to this K cross I बराबर जे। आओ चलो और आगे। हाँ, अब बात रही कि ये घूमेगा किधर। चलो बस सब कुछ नहीं, बहुत आसानी से। अब घूमेगा किधर, तो ये एक देखना, एक वायर, ये केवल एक को, एक को वायर को ले लीजिए, एक वायर ये है ना, इसमें करंट किधर? ऊपर, इसमें करंट किधर? नीचे। ध्यान देना, फील्ड इधर, करंट ऊपर दिखेगा। किधर फोर्स है? इनसाइड, है ना बेटा, किधर फोर्स? इनसाइड। तो जब फोर्स है इनसाइड तो ये क्या हुआ? नीचे गया। आज जब इस पे है इनसाइड तो पक्का है किस पे होगा? अपवर्ड। तो ये गया रहा नीचे और ये जा रहा ऊपर, यानी कैसे घुमा देखना, देखो ऐसे है ना, ऐसे घुमा, ऐसे घुमा, मीन्स ऐसे, मीन्स ऐसे घूमता तो कहते क्लॉकवाइज, ऐसे घुमा तो क्या कहेंगे? एंटी क्लॉकवाइज। तो व्हाट इज द आंसर? इतना टॉर्क ना, टॉर्क, अब टॉर्क का क्वेश्चन में पूछा, टॉर्क के साथ हमको आई जे के जोड़ना था, तो टॉर्क के साथ क्या जोड़ा बेटा? क्या आया था हम लोग का आंसर? वाई, वाई मीन्स जे, तो यहाँ लगा जे कैप। अब पूछा कि क्लॉकवाइज की एंटी क्लॉकवाइज, तो कहेंगे एंटी क्लॉकवाइज। क्या हुआ? एंटी क्लॉकवाइज। तो this was the fantastic question. Clear? क्या पढ़ रहे हैं? physics पढ़ नहीं रहे हैं, क्या कर रहे हैं? धुनाई कर रहे हैं बेटा। ऐसे पढ़ी जाती है, ऐसे समझाता है, पूरा कॉन्सेप्ट ऐसे ही सब कुछ क्लियर होना चाहिए। आ जाइए अगला क्वेश्चन क्या करना है। न्यूमेरिकल की कोई लिमिट नहीं है, लेकिन हर टाइप के न्यूमेरिकल्स को देखना जरूरी है। हाँ आ जाओ, अगले एपिसोड में मैं और बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल लूँगा ना, तो अभी इस वाले में आइए, अभी एक न्यूमेरिकल और ले लिया जाए। हाँ चलो अगला ले लेंगे। अब हम गैल्वेनोमीटर के न्यूमेरिकल्स को ले लें ना बेटा, आ जाओ जैसा गैल्वेनोमीटर के न्यूमेरिकल पे चलते हैं। क्या दिया, एक क्वेश्चन नोट करिए तो फटाफट। कह रहा है कि एक गैल्वेनोमीटर, एक गैल्वेनोमीटर ऑफ रेजिस्टेंस, गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस दे रहा है जी बराबर 120 ohm, means there is a galvanometer which resistance is 120 ohm, okay, और it gives, it gives full scale deflection current, full scale deflection current at 2.5 milli ना 2.5 milli ampere. Full scale deflection का फुल ना देता है यह 2.5 मिली एम्पियर पर। और क्या दे रहा है ना, how, how you can change it in, in how you can change it in हाँ, ammeter, ammeter of range 0 to 7.5 milli ampere, zero, zero point five, seven point five milli ampere. Okay, तो दिस इज क्वेश्चन, कैसे करोगे इसको तो जानते हो। आइए फटाफट, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन बेटा, ऐसे ही आएगा। तो पहले सिंपल सिंपल क्वेश्चन, उसके बाद टफ पे जाइए, कंसेप्ट बहुत ही अच्छा होना चाहिए। चलो बेटा आ जाओ। तो जानते हो कि यस बराबर पीछे कैसा तैयार है कि नहीं, पहले ही बोलो। मुझे यकीन है कि पीछे के सारे फार्मूला सब कुछ आपका एकदम 100% तैयार होगा। बोलो भाई, यकीन सही है कि नहीं, है ना? हाँ ओके, चलो आ जाओ। तो यस बराबर जल्दी बोलो, फार्मूला बोलो। यस बराबर I G into G upon I minus I G. क्यों भाई, यही है ना? हाँ याद होना चाहिए, ये फार्मूला है। अब जा देखना, कह रहा है कि हाउ, अब जानते हो कि तुम्हारे क्वेश्चन, तुम्हारे एग्जाम में चार वहाँ पे वो रहेगा, चार ऑप्शन होगा। अब उस ऑप्शन में कहेगा कि कैसे ऑप्शन देगा, तो कहेगा इतना रेजिस्टेंस पैरेलल में जोड़ देंगे, फिर अगले ऑप्शन में कहेगा कि इतना रेजिस्टेंस पैरेलल में जोड़ देंगे, फिर कहेगा इतना रेजिस्टेंस सीरीज में जोड़ देंगे, फिर इतना रेजिस्टेंस सीरीज में जोड़ देंगे। चार ऑप्शन बनेंगे। तो पहली बात है कि कितना जोड़ दोगे, इतना जोड़ोगे। फार्मूला पीछे सब तैयार होना चाहिए पढ़ने के पहले। तो यस क्या बोलते हो, शंट।
क्या बोलते हो? शंट। किसमें जोड़ते हो? Shunt S equal to so much in parallel जोड़ते हो ना, तो so much shunt so much in parallel ये जोड़ते हो तुम, जोड़ते हो? आओ चलो जोड़ो जल्दी, फटाफट मार दो जल्दी से निशान। तो यस बराबर आई जी का मान बोलो भाई, ध्यान देना बेटा, जहाँ पर लिखा रहेगा फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट, तो बहुत ही अच्छी तरह से थ्योरी पीछे पढ़ाया हूँ। तो फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट थोड़ा भी यदि ना तैयार हो तो पीछे का पढ़ डालो सब पहले, तब देखो, ठीक। तो it gives full scale deflection current कितना? 2.5 मिली एम्पियर। तो ये क्या हुआ 2.5 मिली एम्पियर? आई जी। तो I G means 2.5 milli ampere means ten power minus three हो गया। चलो आ जाओ, जी की वैल्यू गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस होता है बेटा 120 दिया हुआ है, तो 120 दिया हुआ है। ओके अब आ जाना। हाँ अब देखो क्या दिया है, आई जानते हो, this is the new resistance, this is the new range, what new range of the ammeter I, पढ़े हो ना पीछे, हाँ चलो तो, तो आई, आई बराबर कितना हुआ देखो न्यू रेंज 7.5, 7.5 क्या milli ampere minus I G, I G वही, आई जी वही 2.5 मिली एम्पियर, तो 2.5 मिली एम्पियर मारो दना दन आंसर। हाँ कितना है बेटा, अब ऑप्शन बनाएंगे ना तो टाइम लगेगा ना बेटा, इसलिए फटाफट क्वेश्चन करो और जम करके क्वेश्चन करो, खूब ज़्यादा क्वेश्चन करो और तुरंत उसको सॉल्व करो फटाफट, ऐसे ही बस प्रैक्टिस कराओ। 100% physics में नंबर गारंटी यार, ये एकदम पक्का। हाँ ग्रिप में बस अच्छी तरह से करो, केवल पढ़ने में थोड़ा सा इधर उधर है ना, लापरवाही मत करना। हाँ चलो, तो यस बराबर जल्दी मारो, आंसर कितना आया 2.5 into ten power minus three, one twenty, नीचे देखो कितना आ रहा है 7.5 मिली एम्पियर में से 2 मिली एम्पियर निकाल दो, तो 5 इंटू मिली एम्पियर हो गया। टेन पावर माइनस थ्री से टेन पावर माइनस थ्री हटा दो, हटा दिया। चलो दो दशमलव पाँच से काट दो इसको, 2 आया, 2 से काट दो इसको कितना आया 60, तो यस बराबर कितना लगाओगे 60, क्या 60 ओम, क्या लगाओगे 60 ओम, कोई दिक्कत नो। तो हाँ 60 ओम का एक शंट लगाना होगा, किसमें लगाओगे in, in parallel. Okay clear. चलो आ जाओ अगला क्वेश्चन, जल्दी करो जल्दी करो फास्ट नोट। हाँ next question, next most most important question सारे, ठीक।
बहुत सारे क्वेश्चन बेटा, बहुत सारे क्वेश्चन हैं, अनलिमिटेड क्वेश्चंस, अनलिमिटेड क्वेश्चंस, कोई सीमा नहीं है ना न्यूमेरिकल्स की, इसलिए आसान से आसान और टफ से टफ तुमको सॉल्व करना है। सर नोट कर लिए होंगे आप, कर लिए हो कि नहीं? चलो आ जाओ अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट। हाँ अब अगला क्वेश्चन नोट करो। हाँ एक नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में कह रहा है कि a galvanometer has, a galvanometer has ना, a galvanometer has 10 division per milli ampere. A galvanometer has 10 division, 10 division पर, 10 डिवीजन पर मिली एम्पियर। ओके बेटा, 10 डिवीजन पर मिली एम्पियर तुम्हारे एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन। एंड रेजिस्टेंस, एंड रेजिस्टेंस इसका दे रहा है क्वेश्चन में 60 ओम, 60 ओम उसका रेजिस्टेंस है। शंट लगाया गया है, हाँ, शंट की वैल्यू भी दिया हुआ 2.5 ओम, 2.5 ओम शंट की वैल्यू दिया है। कह रहा है कि what, what is, what is maximum current, what is maximum current ना, what is maximum current ना, what is maximum current can be measure, can be measure by this, by this galvanometer. हम्म, मारो आंसर जल्दी से फटाफट। इस गैल्वेनोमीटर पे से कितनी करंट तुम मेजर कर सकते हो? एक गैल्वेनोमीटर है 10 डिवीजन पर मिली एम्पियर, एक गैल्वेनोमीटर पर लिखा हुआ है 10 डिवीजन पर मिली एम्पियर ना, उस पर लिखा हुआ है, और उसके अंदर लगा है रेजिस्टेंस 60 ओम का, शंट जोड़ा गया है उसमें 2.5 ओम का। तो what is the maximum current can be measure by this galvanometer? क्या करोगे? हम्म, जल्दी बोलो। 10 डिवीजन पर मिली एम्पियर है ना, हाँ क्या करोगे जल्दी देखो।
ये बेटा एक चीज़ और भी है, जब जोड़ना क्वेश्चन भी एक चीज़ और भी छूट रहा है, एक चीज़ और भी है, कह रहा है कि there are, there are fifty, fifty division, division on the, on the galvanometer, galvanometer scale ना, यानी कि जो गैल्वेनोमीटर है उसकी स्केल पर कुल पचास डिवीजन है, ये कह रहा है क्वेश्चन में। हाँ अब करो सॉल्व। हम्म, हम्म, करो बेटा, फर्स्ट क्लास क्वेश्चन है, most important question, try to do this question, most important question है ये। हो गया? हम्म, कोशिश करो, कोशिश करो, ट्राई टू डू। कैसे करोगे? चलो मैं करूं, आ जाओ। कह रहा है कि गैल्वेनोमीटर है टेन डिवीजन पर मिली एम्पियर। देखो बेटा एक बात तो क्लियर है कि गैल्वेनोमीटर का जो डाटा दिया जा रहा है, कह रहा है कि टेन डिवीजन ना, टेन डिवीजन बराबर वन मिली एम्पियर। तो एक डिवीजन की जब वैल्यू देखा जाए कितना हुआ, एक डिवीजन बराबर कितना बेटा, तो एक डिवीजन बराबर बस एक मिली एम्पियर ना बेटा, क्या दस ले सकते हैं। गैल्वेनोमीटर पर कुल कितने डिवीजन, पचास, तो फिफ्टी डिवीजन बराबर क्या हुआ, फिफ्टी डिवीजन बराबर क्या हुआ, वन मिली एम्पियर बटा दस गुणे पचास। कोई दिक्कत, कहीं कोई प्रॉब्लम? नो। तो चलो एक कैंसिल हुआ और आया कितना, पाँच मिली एम्पियर। बोलो भाई इसमें कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए किसी को। एक गैल्वेनोमीटर है टेन डिवीजन पर मिली एम्पियर दिया है आपको, दिया ना, बड़ा ऐसे ही क्वेश्चंस रहेंगे। यह मोस्ट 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 और पहले ही आ चुका तुम्हारे एग्जाम में, ऐसे ही रहेगा सारे क्वेश्चंस। तो अच्छी तरह से पढ़ो इसको, क्योंकि एक क्वेश्चन फिक्स है यहाँ से। एक गैल्वेनोमीटर है टेन डिवीजन पर मिली एम्पियर, यानी कि एक डिवीजन ना टेन डिवीजन पर मिली, एक दस, दस डिवीजन बराबर एक मिली एम्पियर है, तो एक दस डिवीजन बराबर एक मिली एम्पियर, तो वन डिवीजन बराबर वन मिली एम्पियर बटा दस, इस पे दे रहा है पचास, यानी कि जो गैल्वेनोमीटर की स्केल है उसमें कुल 50 डिवीजन है, तो कितनी करंट कुल बह रही होगी? 50 डिवीजन बराबर 5 मिली एम्पियर की करंट हो गई। अब सवाल ये है कि ये जो करंट हुई ये कौन सी करंट है, है ना क्वेश्चन। ये जो करंट है वो कौन सी करंट है? ये फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट है कि गैल्वेनोमीटर की करंट है? This is the question. हाँ जल्दी बोलो, है ना। ये कौन सी करंट आएगी बेटा? ये है 50 डिवीजन, यानी कि ये पहले की करंट बता रहा है ना, तो आई जी का मान दे रहा है, और आई का मान इसमें आ, कितना मैक्सिमम, एक सेकंड बेटा देखते हैं क्वेश्चन पर पूछा क्या है हमने से, what is the maximum current. Okay बेटा, ओके फर्स्ट क्लास, कोई दिक्कत नहीं, बहुत आसानी से निकल जाएगा। जानते हो कैसे? हम लोगों को शंट भी दिया ही है, ठीक, और रेजिस्टेंस भी दिया है। हाँ पूछा हम लोगों से क्या है कि हाँ यहाँ पे देखो लाइन, ये लाइन है, हाँ what is the maximum current can be measure. Okay, तो बहुत आसानी से क्वेश्चन निकल जाए बेटा। देखो आ जाओ, देखो मैं कर रहा हूँ, आपको आई जी ये है ना, तो आपसे आई पूछ रहा है और आई जी दिया हुआ है। चलो फार्मूला लगा दो, एस बराबर लगाइए फार्मूला अपना। एस बराबर क्या बेटा, आई जी गुणे जी अपान आई माइनस आई जी, है ना। तो अभी हम सोच रहे थे ना कि यस पूछ रहा है, तो आई दिया नहीं है तो यस कैसे निकलेगा, ठीक। लेकिन नहीं, शंट दिया है, हम लोगों से आई पूछ रहा है, आसानी से निकल जाएगा। एस की वैल्यू देख लीजिए वहाँ से, एस की वैल्यू वहाँ से ले लो, यहाँ यहीं से क्या सॉल्व कर दिया जाए। चलो इसको इधर कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर दें इसमें सही रहेगा। S I minus I G कर दो, ठीक है ना, ये क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। आ, इधर कितना हो जाएगा, आई जी इंटू जी हो गया, हो गया। अब तो अब ब्रैकेट हटा दीजिए, अब ये तो वैल्यू हो गई बेटा, ये तो हटा दें, इसे कोई ज़रूरत नहीं है, ये नोट कर लिए होंगे। चलो हाँ अब देखना, तो यस आई माइनस आई जी बराबर आई जी इंटू जी, है ना, यस मल्टीप्लाई करिए, S I minus S आई जी बराबर I G into G. Okay चलो S I, S I equal to क्या, आई जी उधर गया, आई जी यस, तो यस प्लस जी लिख सकते हैं, नो प्रॉब्लम। चलो अब आई बराबर, हमको आई बताना है, आई बराबर तो आई जी गुणे यस प्लस जी बटा, देखना आई बराबर I G S plus G upon S, means क्या आया कि आई बराबर, चलो आई बराबर क्या हुआ, आई बराबर आई जी, आई जी फिर से देखिए आई जी इंटू क्या यस प्लस जी बटा क्या S, and now solve this. अब सारी वैल्यू पुट कर दो बेटा, तुरंत आंसर आ जाएगा। चलो तो आई बराबर आई जी का मान पाँच मिली एम्पियर आया था, five into ten power minus three. चलो यस प्लस जी देखिए तो कितना है, यस है साठ, नहीं यस है दो दशमलव पाँच और जी है साठ, बासठ दशमलव पाँच, तो बासठ दशमलव पाँच अपान यस, यस का मान कितना बेटा दो दशमलव पाँच, तो दो दशमलव पाँच। ओके अब यहाँ मल्टीप्लाई कर दीजिए दो दशमलव पाँच से, ये आ गया दो आ गया। चलिए सारी वैल्यू हट ले ली चुके हैं तब इसकी ज़रूरत नहीं, हटा देते हैं, कर दिया। आ जाओ, तो आई बराबर कितना हो गया, आई बराबर, ओके फटाफट आई बराबर कितना बेटा, ये दो है ना, बासठ दशमलव पाँच में पाँच से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो बासठ एक सौ चौ एक सौ पच्चीस हो गया, हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो one hundred twenty five into one hundred twenty five, हाँ one hundred twenty five into ten power minus three means आया कितना, आई बराबर एक सौ पच्चीस milli ampere. Okay clear, check कर लो बेटा, ये दो सौ पाँच से पाँच दो हो गया, दो बासठ, बासठ एक सौ बीस और दो दो सौ पाँच साढ़े सौ पच्चीस गुणे दस माइनस तीन, okay one hundred twenty five into ten power minus three means कि एक सौ पच्चीस milli ampere. That is the, that is the maximum current, maximum current which can be measured, means you can say that this is a new range कर सकते हो ना, this is the new range. Okay तो फिलहाल क्या पढ़ रहे थे, <laughs> मजा आ गया। हाँ बेटा न्यूमेरिकल्स ऐसे ही प्रैक्टिस करनी है, जो न्यूमेरिकल्स आए हुए हैं, अब एक दो तो है नहीं, हजार न्यूमेरिकल हैं इस चैप्टर में, लेकिन तो क्या एक हजार लगाएंगे? नहीं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हो, जो आने वाला हो, जैसे जो पीछे आ चुका हो, जिसके बेस पर कुछ मिलता जुलता क्वेश्चन आने वाला हो, उतना सॉल्व करना पड़ेगा। क्लियर? तो जम करके पढ़िए ना। आप IIT के हो, डज नॉट मैटर। आप NEET के हो, डज नॉट मैटर। आप अभी बोर्ड का एग्जाम देने जा रहे हो, डज नॉट मैटर। सबके लिए इक्वल इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, सबके लिए। बोर्ड का पेपर उठाओ, हर साल पा जाओगे क्वेश्चंस यहाँ से इस तरह के। तो अभी चूंकि हम लोग सोचे थे कि अभी थोड़ा ज़्यादा numerical और करेंगे ऐसे ही ना, लेकिन फिलहाल अभी आज हम यही रोकते हैं और यहाँ से आगे ना अगला एपिसोड जस्ट अभी ना, जस्ट मीन्स कि आपको कल, कल फिर मिलेगा और इन टाइम मिल जाएगा, लेट नहीं होगा मिलने में। तो अगला पार्ट आपका मिल जाएगा। और उधर इलेक्ट्रिक डाइपोल, इलेक्ट्रिक डाइपोल बहुत ज़रूरी है। तो अभी तुरंत हम इलेक्ट्रिक डाइपोल बनाने जा रहे हैं, तो इलेक्ट्रिक डाइपोल का वीडियो अभी तुरंत आने वाला है। तो मैग्नेटिक इफेक्ट का भी numerical चलेगा और इलेक्ट्रिक डाइपोल में उधर numerical चलेगा। क्लियर? इधर फर्स्ट ईयर वाले कोर्स में क्या चल रहा है हम लोग का, हम, हम लोग तीन चैप्टर पढ़ रहे हैं। कौन कौन? वन डी, और कौन? प्रोजेक्टाइल, और कौन? Circular motion. ये तीनों चैप्टर लगभग लगभग फिनिश हो चुके हैं। तीन चैप्टर फर्स्ट ईयर के हैं। तो दो च-, आपका प्रेजेंट टाइम में ना, प्रेजेंट टाइम में पी हंड्रेड physics पर क्या चल रहा है, एक साथ पांच चैप्टर चल रहे हैं। फर्स्ट ईयर के कोर्स में वन डायमेंशन प्रोजेक्टाइल लगभग लगभग फिनिश हो, हो, हो चुके, numerical चल रहा है उनका। तो वन डायमेंशन, प्रोजेक्टाइल और सर्कुलर मोशन, तीन चैप्टर। और सेकेंड ईयर वाले कोर्स में कौन सा चल रहा है, सेकेंड ईयर में चल रहा है अभी आपका, आ, तीन चैप्टर हो चुके हैं। नहीं, तीन यहाँ भी चल रहे हैं, तीन वहाँ भी चल रहे हैं। वहाँ कौन तीन है, यहाँ सेकेंड ईयर में कौन तीन है, electric field and potential, capacitor और magnetic effects of current, ये तीन चल रहे हैं। कैपेसिटर लगभग लगभग फिनिश के होने वाला है क्योंकि वहाँ numerical चल रहा है। इलेक्ट्रिक डाइपोल में अभी वहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड एंड पोटेंशियल में कुछ थ्योरी है प्लस numerical है। जो अब इसके बाद जो भी आने वाले हैं ये पहले इतने चैप्टर फिनिश होने वाले हैं, इसमें इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स आएगा, बात समझे, और तब फिर आगे और बढ़ेगा। अब आगे थोड़ा सा चैप्टर आने वाला है, सेकेंड ईयर में क्या आने वाला है, अभी आगे पूरा मैग्नेटिज्म पूरा करना है, तो यहाँ भी क्या आएगा, magnetism, magnetic dipole, most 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 important questions. Earth की ग्रेविटेशनल फील्ड क्या, अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है, कब ईएमएफ प्रोड्यूस होता है, कब नहीं प्रोड्यूस होता है, डीप एंगल क्या होते हैं ना, कैसे होते हैं, क्या होता है, कैसे न्यूमेरिकल्स आते हैं, क्लियर? तो ये सारी चीज़ें हम लोग आगे एपिसोड में पढ़ेंगे। तो आपका काम है अच्छी तरह से पढ़ना, जम के पढ़ना, मस्ती से पढ़ना, जम करके पढ़ाई करिए, ओके। और मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों के पास इसको पी हंड्रेड physics पहुंचाना, क्योंकि हम लोगों को अपने चैनल को ले जाना है ग्लोबल लेवल पर, और अभी नया है, लोग जानते नहीं हैं, तो उनको तक पहुंचाना है। और कौन पहुंचाएगा? <laughs> कौन पहुंचाएगा? आप। Clear? Okay, best of luck.